हलो इस्टुडेंट्स गुड मार्णिंग आल आफ यू ए ट्यूटोरियल बिना एक इंटर्मीडियर्ड कालेज खजरहट आयोध्या में आपका स्वागत है मैं दया संकर यादो क्लास टेंथ सब्जेक्ट बायलोजी मैं आज नेक्स्ट वीडियो लेकर के आया हूँ इसके निम्नलिखित महत्व हैं फर्स्ट है डियन्ने एक आनुवनसिक पदार्थ है जो सजिवों में आनुवनसिक सुचनाओं को एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में पहुंचाता है सेकेंड है डियन्ने कोशिका की सभी उपापचाईवा अन्य जैविक क्रियाओं का नियंतरन करता है थर्ड पॉइंट है डियन्ने स्वयम के संसलेशन को निर्देशित करता है जिसे डियन्ने प्रतिक्रिति करण रिप्लिकेशन या ग्रिफित का लिपी करण कहते हैं नेक्स्ट पॉइंट है डियन्ने द्वारा आर्यन्ने का संसलेशन किया जाता है जो कि प्रोटीन संसलेशन के लिए अतियावस्यक होता है इस प्रक्रम को अनुलेखन या ट्रांस्क्रिप्सन कहते हैं अब हम पढ़ेंगे आर्यन्ने के बारे में शेकेंड है निउक्लिक अमल का दूसरा टाइप से आर्यन्ने राइवो नूक्लिक अमल RNA का निर्माड DNA से होता है जैसा कि उपर बताया गया है DNA द्वारा RNA का संसलेशन किया जाता है यह DNA से RNA का निर्माड होता है RNA का निर्माड DNA से होता है यह भी polynucleotide shrinkla से बना होता है जिसका निर्माड हजारों nucleotides से होता है RNA का nucleotides भी DNA के जैसा ही होता है परन्तु यह निम्न दो बातों में DNA nucleotides से अलग होता है फर्स्ट है इसमें राइबोस सरकरा उपस्थित होती है डी आक्सी राइबोस नहीं डी आक्सी राइबोस सरकरा DNA में पाई जाती है और RNA में राइबोस सरकरा उपस्थित होती है दूसरी पॉइंट है इसमें थाइमीन नामक नाइट्रोजन चारक के अस्थान पर यूरेसिल होता है जो की पिरिमीडीन होता है यह सामानतया एक रज्जुक सिंगल स्टेंडेड होता है यह अनुशिक पदार्थ नहीं होता है परन्तु अपवाद स्वरूप या दूरज्जुकी डबूल हेलकिल एवं आनुशिक भी होता है जैसे रियो वाइरस में यह आनुशिक पदार्थ होता है आज के वीडियो नहीं पर खतम होता है इसके आगे हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे टाइप आफ आर्यन्ने आर्यन्ने के प्रकार थैंक्यू